सब टीवी पर लगभग दस सालों से आप सबी को इंटेटेन कर रहा है कामेडी शो तारख महता का उल्टा चश्मा इशो के हरे केदार को काफी जादा पसंड किया जाता है भाई यहाँ पर शो की हर इक बात है काफी ज़ादा स्पेशल जो हर किसी को खुब इंटिटीन रहती है लेकिन एक बात ऐसी है जो सालों से अभी तक हर किसी को हसाती आ रही है और वो बात है आप सभी के फेवरिट जेठा लाल और बबीता जी की एक कहानी भाई शो में दूरों के बीच अलग ही चलती है बात चीट यहाँ बबीता जी को देख कर आप सभी के ये फेवरिट जेठा लाल तो बोलो डगमगा से जाते है उनके दिवानें इसकदर हो चुके हैं कि हर एक रिष्टे को भी भूल जाते है अब यहाँ पर शो में तो इनके कहानी काफी जादा दिल्चस्प है लेकिन कि आप जानते हैं कि रियल लाइफ में मुनमदता यानि कि आप सभी के फेवरिट बबीता जी किसे डेट कर रही है भाई यहाँ पर तो बबीता जी के साथ नैन मतटका चलाते हैं देटाल लेकर असल जिंदगी में कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है उनके बेटे के साथ बबीता जी का जी हाँ, यहाँ यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जेट हालाल के बेटे टपूगी जिनका असली नाम है राज अनरकट जो की मुनमदतता यानि की बवीताजी को कर रहे हैं टेट जी हाँ, रियुमर्स दो कुछ यू ही कहते हैं दरसल कुछी दिनों पहले इन दोनों को एक साथ देखा गया लंच डेट पर इन दोनों ने वहां की फोटोस को खुद ही अपने इस्टाग्राम पर शेयर भी किया है ये दोनों का भी अच्छा क्वालिट टाइम स्पेंड करते हैं इस लंच डेट पर ऐसे में जब से ये फोटोस देखी गई है तब से हर कोई ये बात कर रहा है कि ये दोनों इक दूसरे को डेट कर रही है क्योंकि इन दोनों की बीश क्लोसनेस भी तो देखने को मिली है मगर भाई को स्टार होने के नाते भी तो ये दोनों जा सकते हैं एक साथ टाइम स्पेंड करने के लिए इस बारे में कोई कुछ नहीं सोच रहा लेकिन यहाँ पर एक और बात आती है जो हर किसी का नजरिया थोड़ी तरह से तो चेंज कर ही सकती है और वो ये है कि बता दे कि इन दोनों के बीच लगभग 10 साल का अंतर है और इस बारे में किसी को भी नहीं मालूम जो सोचल मीडिया पर इनके डेटिंग की खबरों को लेकर कर रहे हैं इस वक्त बाते तो हमारे इस रिपोर्ट के जरी हम आपको ये बताना चाहेंगे कि अगर आप भी सोच रहे हैं कि मुनमन दत्ता और राज की बीच ल रहा है कोई लव अफियर तो आप थोड़ा सा ठहर जाए और इस सोच को थोड़ा सा दबा लीजे क्योंकि ऐसा बिलकुल भी सच नहीं है वेल अगर ऐसा है भी तो क्या पता आने वाले बक के साथ मुनमन और राज इस बारे में कोई बात भी करते हुए सामने आ जाए वेल अगर रियल लाइट में भी ये जोड़ी कभी बनती है तो ऐसा पॉसिबल तो नहीं होगा अगर क्या आपको लगता है कि ये जोड़ी पॉफेट होगी भी या नहीं ये आप हमें कमेंट करके जरू बता और इसी के साथ इस वीडियो को लाइक, शेयर अचान को सब्सक्राइब के विना वेलकुल न चाहे